कि हम एक फैशन लुक बुक क्रिएट करने वाले हैं जो कि सेलिब्रिटी इंस्पायर्ड है। हाय गाइस, welcome और welcome back to my channel. जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं उनको मेरा प्रणाम, और जो लोग ऑलरेडी मेरे चैनल पे सब्सक्राइब्ड है उनको मेरा ढेर सारा प्यार। सो, आज चैनल पे कुछ बहुत ज्यादा क्रिएटिव सा होने वाला है क्योंकि हम एक फैशन लुक बुक क्रिएट करने वाले हैं जो कि सेलिब्रिटी इंस्पायर्ड है या फिर डिजाइनर इंस्पायर्ड है या फिर जो हॉलीवुड मॉडल्स हैं उनसे इंस्पायर्ड है। सो, वो हम आज एक लुक बुक क्रिएट करने वाले हैं। जो भी लुक्स हम क्रिएट करेंगे वो बहुत बेसिक होंगे, like you can recreate them easily. और जो ये लुक्स हैं इनमें से मेरे को एक लुक जो है जो रिक्रिएट करना है वो Sabyasachi लुक है। वो मैंने उनकी रील देखी थी, सो उसमें मुझे वो लुक बहुत पसंद आया था। वो बहुत ज्यादा सटल है, शीक है, stylish at the same time, बहुत ज्यादा इंडो वेस्टर्न है, तो आप भी उसे इजीली रिक्रिएट कर सकते हैं। I will tell you कि वो कैसे रिक्रिएट होगा या I will show you कि कैसे रिक्रिएट होगा। जितने भी लुक्स हैं हमने ट्राई किया है कि हम उसे एज it is तो नहीं बट उनसे इंस्पिरेशन लेके ट्राई करें, but without changing it style statement. So देखते हैं अब वो लुक कैसे टर्न आउट होते हैं। जो भी हम वीडियो में लुक क्रिएट करेंगे वो काफी अचीवेबल है, like you can recreate them easily, और वो बहुत बेसिक आउटफिट से बने हुए लुक्स हैं। सारे लुक्स कैसे टर्न आउट हुए ये देखने के लिए आप वीडियो की एंड तक बने रहें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to my channel, press the red button down below. या so without wasting any further time let's move to the video, because चार से पांच लुक्स हैं शायद जो हम रिक्रिएट करने वाले हैं। तो जो फर्स्ट आउटफिट हम क्रिएट करने वाले हैं, as I have already talked about it, कि वो एक Sabyasachi इंस्पायर्ड लुक है। सो वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये कुछ ऐसा सा लग रहा है। तो let's talk about its detail now. So जो आउटफिट है, जो इसका अपर पोर्शन है, उसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे एक शर्ट है जो कि फ्लोरल प्रिंट पे है और ये सैटन शर्ट है। तो फर्स्ट ये हो गया। जो सेकेंड डिटेल पे हमें ध्यान देना है वो है ट्राउजर। जो ट्राउजर है ये एक नॉर्मल लूज ट्राउजर है और जो कि व्हाइट एस्थेटिक में है। साथ में इसकी एक बेल्ट लगी है जो कि फ्लोरल प्रिंट पे है और जो नेक पीस पे है उसमें स्टोन डिटेलिंग है। तो ये ज्वेलरी का हमें ध्यान रखना है। सो, इसके लिए जो मैंने लुक क्रिएट करने के लिए सोचा है, मैं इसे सेम एस्थेटिक में क्रिएट नहीं कर रही हूँ, मैं इसे ब्लैक एस्थेटिक में क्रिएट कर रही हूँ। सो, उसके लिए मैंने लिया है ये शर्ट जो कि है ये। तो ये मैंने अपने पापा से बोरो की है। दो इसका कलर सेम नहीं है, इसका पैटर्न सेम नहीं है, लेकिन I am changing the aesthetic of it as I am taking the inspiration from this look. So इसका एस्थेटिक मैं चेंज करके ब्लैक कर रही हूँ, तो ये ब्लैक एस्थेटिक के साथ बहुत अच्छा जाएगा क्योंकि एक डार्क कलर है और इसमें भी वैसे ही फ्लोरल प्रिंट है एज you can see. इसके साथ पेयर अप करने के लिए मैंने ये ट्राउजर लिया है जो कि यहाँ रखा है। सो ये है Black trouser. ये Black trouser के साथ हम इसे क्रिएट करने वाले हैं। सो ये और ये साथ में अच्छा लगेगा, वो आपको मैं पहन के दिखाती हूँ थोड़ी देर में। और इसके साथ जो है ये मैंने बेल्ट ली है। सो, मुझे एग्जैक्ट सेम बेल्ट तो नहीं मिली, बट ये प्रॉपर बेल्ट भी नहीं है, बेसिकली ये लेस है, ये बेल्ट नहीं है।
सो, इसको लेने के लिए मैं मार्केट गई थी, पल्टन मार्केट। वहां पे मैंने उन भैया को ये फोटो दिखाई और जब आप जाएंगे पल्टन मार्केट में तो जो ये शॉप है यहाँ पे आपको हर टाइप की लेस मिल जाएंगी और बहुत प्यारी प्यारी लेस है। इन भैया का कलेक्शन बहुत अच्छा है, मतलब मोस्टली मुझे जो चाहिए होता है वो मुझे इनके पास मिल ही जाता है, तो इनका कलेक्शन बहुत अच्छा है। तो जब मैंने उन्हें ये फोटो दिखाई थी तो उन्होंने एकदम से मुझे ये लेस दे दी। तो इस लेस से मैंने बेल्ट मंगाई है, इसके पीछे हुक्स लगे हैं तो इसे यहाँ पे बकल अप होके पीछे हुक्स की तरह लगेगी। और ज्वेलरी के लिए अगर आपने मेरे चैनल पे मेरा शॉर्ट देखा था तो वहां पे मैंने दिखाया था कि जो ये नेक पीस है जो मैंने मीशो से लिया था, जो कि बहुत प्यारा लग रहा है, एज यू कैन सी कि इसमें वो स्टोन डिटेलिंग है which is matching with the look of Sabyasachi. Exact तो नहीं हो सकता है but it is kind of like that. तो इस स्टोन डिटेलिंग का मतलब मैं यूज करने वाली हूँ जो इसके स्टोन्स हैं, और वो भी मल्टी कलर नेक पीस है। Now moving to the head gear, जो इन्होंने हैट का यूज किया है सर पे, लेकिन मेरे पास ऐसी हैट नहीं है। So I am thinking of a bandana जो कि ब्लैक कलर में है, जो कि मेरे ट्राउजर से मैच होगा, and which is my dupatta basically, which is this. So ये एक बेसिक प्लेन दुपट्टा है जिसे मैं एज अ बैंडना यूज करूंगी इसके साथ। सो, अब देखते हैं कि पूरा लुक ट्राई करके कैसा लग रहा है। Now moving to the next. So जो नेक्स्ट आउटफिट है it's a Gigi Hadid's approved look. So इस लुक को आप यहाँ पे देख सकते हैं। Let's talk about the details now. So इस लुक में क्या है कि इन्होंने एक बेसिक Tank top या फिर व्हाइट टॉप पहना हुआ है, उसके साथ इन्होंने Pink shirt पहनी है, नीचे से एक स्ट्रेट कट Denim है और नीचे व्हाइट बूट्स हैं। So for that I have this, जो व्हाइट से मैच करने के लिए I have this tank top. Proper ऐसी टी शर्ट तो नहीं है but this tank top I have. जो स्ट्रेट कट Denim है वो है ये Denim. सो, अगर आपने मेरा शॉर्ट देखा होगा अगेन तो उसमें मैंने ये Denim को भी स्टाइल किया था, आप देख सकते हैं it's a straight cut denim. तो ये हम इसके साथ स्टाइल करेंगे। And for pink shirt, this is that shirt which I am using. It is not, yeah it is exactly the same, kind of exactly the same. जो बहुत वाइब्रेंट कलर्स हैं जैसे पिंक, ग्रीन, ऑरेंज, ऐसे कलर्स में बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग शर्ट्स हैं ये। तो ऑल एंड ऑल ये एक बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग लुक भी है और लाइक बहुत सटल लुक भी है। मेरे पास ऐसे सेम व्हाइट बूट्स तो नहीं है, लेकिन these are the white heels जिनके साथ मैं इसे पेयर करने वाली हूँ। So let's look at the final look.
And if we are talking about the looks related to shirts, let's talk about this look of Kendal Jenner, which is very chic, very elegant. So आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये लुक कैसा लग रहा है। तो ये भी बहुत बेसिक लुक है और इसे भी बहुत इजीली अचीव किया जा सकता है। अगर डिटेल्स की बात करें तो व्हाइट Tank top है, Green shirt है, pairing it with these black trouser, नीचे से एलिगेटर प्रिंट बूट्स हैं, ब्राउन है लेकिन मेरे पास ब्राउन बूट्स तो नहीं है, so I am gonna pair it with the black boots और ब्लैक शेड्स हैं और Black bag है। अगेन जो बेस कलर है या जो उन्होंने बेसिक पहना है अंदर से व्हाइट Tank top, उसके लिए मैं यही Tank top यूज करूंगी जो मैंने Pink shirt के साथ यूज किया था। फॉर जो ट्राउजर है, फॉर द बॉटम वेयर हम वही वाली Black trouser यूज करेंगे जो हमने Sabyasachi लुक को क्रिएट करने के लिए यूज की थी, this one. Shirt के लिए मेरे पास एग्जैक्ट Green shirt है। अगर आपने मेरा अर्बैनिक हॉल देखा होगा तो उसमें आपको पता चलेगा कि मैंने ये अर्बैनिक से मंगाई थी और मुझे सच में ऐसी बहुत सारी शर्ट्स चाहिए थी जो कि सेम ऐसे पैटर्न्स में हो, पिंक ग्रीन कलर में। तो या लकीली मैंने Green shirt मंगाई थी अपने लिए, तो this is that green shirt. And उसके साथ हमारे पास हैं बूट्स। तो बूट्स के लिए मेरे पास ब्लैक बूट्स हैं, एग्जैक्ट सेम बूट्स तो नहीं है लेकिन these are the boots I will go with, और जो मैं इसके साथ लुक क्रिएट करूंगी। बैग के लिए Black bag है मेरे पास, Black bag के लिए ये है। सो या let's look at the final look कि वो सारा लुक करके कैसे आ रहा है। Now moving to the next look. So जो नेक्स्ट लुक है वो हमारी बॉलीवुड डीवा इंस्पायर्ड है and it is approved by Deepika Padukone. So you can not go wrong with all white, you know this, and white is my favorite color. You should know it by now, the people who are subscribed to my channel. So yeah, as you can see, ये लुक हमें रिक्रिएट करना है। So let's talk about the details. So जो डिटेल्स हैं उनमें क्या है कि जो इनर लेयर के लिए है वो एक लॉन्ग टी शर्ट है व्हाइट में, जो आउटर लेयर के लिए है उसमें इन्होंने Denim jacket के साथ पेयर किया जो कि व्हाइट है अगेन। जो बॉटम वेयर है उसके साथ एकदम स्किन फिटेड व्हाइट डेनिम्स हैं with nude pumps and golden accessories. I don't have the exact same things, but yeah, for denim jacket I have the same denim jacket. As you can see, this is the denim jacket I will go with. It's a short one, it's not as long जितना Deepika Padukone का है जैकेट। इसके साथ मैं इसको लेयर अप करूंगी विद this shirt. इन्होंने यहाँ पे दो ही लेयर पहनी है लेकिन I am gonna go with three layers, जिसमें जो सेकंड लेयर होगी वो शर्ट की होगी और जो लास्ट बॉटम लेयर होगी वो होगी इस Tank top की, which I have already shown you multiple times, pairing it with multiple things. जो बॉटम वेयर है उसके लिए मेरे पास एग्जैक्ट व्हाइट जीन्स नहीं है और मुझे ऐसी व्हाइट स्किन फिटेड जीन्स पहनना भी पसंद नहीं है। So I am gonna go with the trouser.
जो कि है ये। सो, ये ट्राउजर बेसिकली एक वाइट ट्राउजर है और ये पजामा है, ट्राउजर है, तो इसमें दोनों टाइप की डिटेल है, तो इसके साथ मैं जाना पसंद करूंगी। सो लेट्स सी कि पूरा लुक कैसे बन के आता है। गोल्डन एसेसरी से एसेसराइज करेंगे। सो या let's see. And if we are talking about white, so I have one more look to recreate in white zone, which is very basic and achievable again. So अगर मुझे लगता है ऐसा कि जैसे यहाँ पे Deepika Padukone का स्टाइल स्टेटमेंट है, ऐसे ही हॉलीवुड में Kendal Jenner है जिसका स्टाइल स्टेटमेंट वैसा ही है। मतलब उन दोनों का स्टाइल काफी मैच करता है और उनकी फिजिक, बॉडी टाइप भी सेम है, तो उन दोनों में वो सिमिलैरिटीज मुझे लगती हैं। तो अगेन जो ये लुक है ये Kendal Jenner लुक ही है and it is Kendall Jenner approved look as you can see on screen. This look we have to recreate. So let's talk about it details. For the upper, it is basic white shirt which we all have in our wardrobe and it's a must have. So for that, जो हमने Deepika Padukone में सेकंड लेयर में बनाया था वही white shirt I am gonna use here. So ये White shirt है जो हम इसके साथ यूज करने वाले हैं। एंड फॉर द बॉटम इन्होंने एक स्कर्ट पहनी है जो एक लाइक शॉर्ट स्कर्ट टाइप है। सो, मेरे पास भी एक ऐसी White skirt है which I can not find here. So ये है वो, बट ये इतनी शॉर्ट नहीं है, मतलब ये कुछ ऐसी सी है, बहुत बेसिक सी है, बट इतनी शॉर्ट नहीं है। We are gonna roll it up to make it short. और फुटवेयर के लिए जो है इन्होंने ये टाइड अप हील्स पहनी है। मेरे पास टाइड अप तो नहीं है, बट दिस हील जो मैंने पहले पेयर की थी। So yeah let's recreate this look, have a look. Now moving to the next, and the next look again it's Deepika Padukone's approved look and it is very basic and uh, sexy look these days. So let's talk about the details of this look. So for the details we have this white basic shirt and as I have already shown you multiple times कि कैसी white basic shirt कितने काम की है, मतलब white basic shirt is a wardrobe must have. So वो बहुत काम की है। So यहाँ पे भी white basic shirt है, साथ में जो है denims हैं, blue denims, और ऊपर से corset है ब्लैक कलर का, और हील्स में उन्होंने ब्लैक हील्स पहनी है और हाथ पे बस गोल्डन एसेसरीज हैं। So this is the look which you have to recreate. So again shirt के लिए I am gonna take this white basic shirt. So इस शर्ट में एक एडेड एडवांटेज भी है कि ये शेयर है, तो जो इसकी सेक्सीनेस को बहुत ज्यादा बढ़ा देती है। For the bottom wear I am gonna go with the same denim which I have used in Gigi Hadid's look. And for the corset, yes, corset is the game changer here. So I'm gonna go with this corset.
This one, look at this, how sexy it is, it's beautiful. उनके कॉर्सेट में डिटेल नहीं है, लेकिन मेरे कॉर्सेट में ये डिटेल है जो कि एक एड ऑन है और ये बहुत एसेसराइज कर देगा आउटफिट को। ब्लैक Heels भी है मेरे पास और गोल्डन बैंगल्स तो I have as I am wearing them already, छुप गए हैं दिस। सो इन्हीं के साथ I will recreate this look. So let's look at the look I am recreating. So yeah, that's all for today's video. I hope you like it, and if you have any query or uh, anything related to this video, you can ask me in the comment section. I will link all the products down below. और ये जो सारी बेसिक बेसिक चीजें हैं, इनसे आप मल्टीपल लुक क्रिएट कर सकते हैं as you can see. So जो बेसिक कैचअप है, जो बेसिक टिप्स है इस पूरे आउटफिट क्रिएशन से, वो ये है कि वार्डरोब में एक वाइट Tank top, एक White shirt तो मस्ट हैव है ही, और एक White trouser और एक Black trouser भी मस्ट हैव है। सो, ये जो सारी चीजें हैं इनसे आप बहुत सारे मल्टीपल लुक क्रिएट कर सकते हैं। और जो सेलिब्रिटीज होते हैं ऑब्वियसली दे हैव डिजाइनर्स और they design as per the trends. So कभी-कभी उनसे इंस्पायर्ड होके लुक क्रिएट करना काफी बेटर रहता है और वो एक अच्छी कलर स्कीम में भी फिट होता है। So that's why I am creating this video. बाकी जो भी किसी का पर्सनल स्टाइल है, no comments on that. Obviously सबका स्टाइल बहुत अच्छा है and there is nothing to do with the clothes, but clothes are just the uh, accessories to our body, just like accessories are accessories to the clothes. So yeah, that's how it works. That's what I feel. So yeah, that's all for today. I hope you liked the video, you enjoyed this. और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि मैं और भी सेलिब्रिटीज लुक रिक्रिएट करूं या नहीं, और अगर आपको ये पसंद आया है तो I can make a part two if you guys want. और आप मुझे सजेशन भी दे सकते हैं कि किसके आउटफिट्स का रिक्रिएशन डू यू वांट, और आप कौन-कौन से आउटफिट चाहते हैं कि मैं रिक्रिएट करूं या मेरा टेक क्या है उनपे। So yeah that's all. You know what you have to do. If you like the video, please like, please press the thumbs up button. Do leave a comment if you are in love with this video. Subscribe to my channel, press the red button. Yeah. So until next time, take care and pranam.